हजारीबाग में पिछले दिनों हुए सड़क दुर्घटना की वास्तविक स्थिति जानने के लिए राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा परिषद के सदस्य हजारीबाग पहुंचे हैं, जहां उन्होंने हजारीबाग के वो तमाम ब्लैक स्पॉट का निरीक्षण किया है। साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश किया है कि आखिर जो पिछले दिनों हजारीबाग में गिरिडीह से रांची जा रही बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी, जिसमें 8 लोगों की मौत हुई थी और 42 लोग घायल हुए थे, उसका कारण क्या है। तो इस टीम ने आज जानकारी दिया है कि हजारीबाग में जहां दुर्घटना घटी है वहां ऐसा प्रतीत नहीं होता कि सड़क खराब है। उसके लेकिन घटना के पीछे का दो कारण का उन्होंने जिक्र किया है। पहला उन्होंने जिक्र किया है कि हो सकता है कि ड्राइवर जो है वो नींद की स्थिति में होगा, जिसके कारण ये घटना घटी है। और दूसरा उन्होंने ये भी कहा है कि हजारीबाग में जिस रास्ते का उपयोग उस बस ड्राइवर ने किया है, आखिर वो बस उस रोड से क्यों गई, क्योंकि ये वैकल्पिक व्यवस्था की गई थी। तो इसके अलावा हजारीबाग के वो तमाम सड़क जो खराब हैं उनकी भी चर्चा किया गया है। उन्होंने ये भी कहा कि हजारीबाग की स्थिति बेहद खराब है, यहाँ 100 जो NH 100 है या NH है उस पर दुकान लग रही है और जो दुर्घटना का एक बड़ा कारण बन सकता है। उन्होंने हजारीबाग नगर निगम पर भी सवालिया निशान खड़ा किया है कि वो यहाँ टैक्स वसूलने का काम कर रही है।
के अनेकों कारण होते हैं। ब्लैक स्पॉट में जहाँ जहाँ जो हो सकता था, 3-4 जगह तो हमने देखा कि उसमें बहुत बड़ा कारण नहीं है। 3-4 जगह में तो ये स्थिति है कि केवल साइनेज ग्रेनेज वगैरह चाहिए, वो कट में आता है, लोग टर्निंग में स्पीड में घूम जाता है, दुर्घटनाएं बढ़ जाती हैं। हाँ, 2 जगह ये ज़रूर आया है कि कुछ हद तक हमें लगता है कि कुछ सुधार की ज़रूरत है, जिस पर हम लोगों ने अभियंताओं को उपयुक्त निर्देश दिया है और उसमें सुधार हो जाएगा। सबसे बड़ा समस्या है दुर्घटनाग्रस्त जो बस हुआ, उसमें जो हताहत हुए, जो मृत हुए, उनको उपयुक्त जो उनको मुआवजा मिल जाए, उनको जो सुविधा इंश्योरेंस का होता है वो मिल जाए, उस पर हम लोग अग्रतर कार्रवाई के लिए बात किए हैं, आगे बढ़ रहे हैं। अब उम्मीद है कि बहुत ही जल्दी सकारात्मक फलाफल इसके निकलेंगे। साथ ही ट्रैफिक सिस्टम और यहाँ पर फ्लाईओवर के लिए और पार्किंग सिस्टम के लिए अन्य सब मामलों पर क्या कुछ हो सकता है, हम लोगों ने भौतिक रूप से देखा है और आगे पर उस पर कार्रवाई होगी, उस पर प्रस्ताव जाएगा, भारत सरकार उसको अनुमोदन करेगी, स्वीकृति देगी। हजारीबाग के लिए काफ़ी अच्छे खबर आप लोगों को मिलेंगे।
सर, जो सड़क NH की है वहां अवैध पार्किंग किया जा रहा है, ये कहीं से भी सही नहीं है। उन्होंने हजारीबाग के आम लोगों से अपील किया है कि वो हेलमेट का उपयोग अवश्य करें। हेलमेट का उपयोग नहीं करना कहीं ना कहीं मौत को दावत देना है। ऐसे में lagatar.in भी आम लोगों से अपील करता है कि सावधानी बरतें और सड़क सुरक्षा के जो नियम है उसका पालन करें, क्योंकि जीवन अनमोल है। गौरव प्रकाश, lagatar.in, Hazaribagh.